हेलो दोस्तों, नमस्कार। आप लोगों का मेरे चैनल में स्वागत है। मैं आज आप लोग को बताऊंगा, अगर आप यूपी से बिलोंग करते हैं, उत्तर प्रदेश से बिलोंग करते हैं, तो किस तरीके से e district की आईडी लेकर के आप आय जात निवास राशन कार्ड का फॉर्म ऑनलाइन कर सकते हैं। आपको कैसे ऑनलाइन करना है पूरा स्टेप बाय स्टेप हम आपको बताएंगे। तो e district की यह मेन पोर्टल है। e district जैसे ही हम लॉगिन करते हैं उसके बाद हमारा यहाँ पे एक न्यू पेज ओपन हो जाता है, जहाँ पर आप जो है e district की सेवाएं ले सकते हैं। यहाँ पर आपको अपने अकॉर्डिंग आपको सी एस सी या e district यूजर पे क्लिक करना है, जिस भी अकॉर्डिंग आपने अथॉरिटी ले रखा था। और फिर उसके बाद यहाँ पे आपको, आपको वीएलई आपका रजिस्ट्रेशन नंबर शो होगा और यहाँ पासवर्ड शो होगा। और यहाँ पर आपको क्या करना होगा, जो भी कैप्चर शो हो रहा है कैप्चर डाल के सबमिट पे क्लिक करना होगा। जो वैली रजिस्ट्रेशन नंबर ये आपका शो हो रहा है, आईडी जिसे बोलते हैं, ये पासवर्ड, ये कैसे मिलेगा आपको कंप्लीट आपको प्रोसेस बताएंगे। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। इसको, इस आईडी को लेने के लिए आपको एक यहाँ पे सहज लॉगिन पे क्लिक करना है। इसका पेज, इस पेज का लिंक आपको डायरेक्टली दे देंगे, जिससे इस पेज पे आप आ सकते हैं। आने के बाद यहाँ पर देखिए दोस्तों, बहुत सारी इसमें सेवाएं हैं और सर्विसेज के अकॉर्डिंग आपका PAN card, stamping, ITR, APS, TPAD, micro ATM, बहुत सारे सर्विसेज का लाभ ले सकते हैं। यहाँ पर इसमें दिखाया गया है। आप ये देखना, देख करके आप यह अनुमान लगा सकते हैं कि ये कितनी अच्छी सर्विसेज है। लेकिन आप इन सभी सर्विसेज के लाभ लेने के लिए पहले आपको e district की साइड लेनी पड़ेगी। तो चलिए e district लेने के लिए यहाँ पे जो लिखा है रजिस्टर, इस पे आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करते हैं उसके बाद यहाँ पर बहुत सारा ऑप्शन खुल जाता है। यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है न्यू रजिस्ट्रेशन, इस पे ही आपको क्लिक करना है। जैसे इस पे आप क्लिक करते हैं उसके बाद दोस्तों आपका न्यू पेज ओपन हो जाता है। यहाँ पर सारी सर्विसेज शो हो जाती हैं। जिस भी सर्विसेज का लाभ लेना चाहते हैं उसको आप चेक मार्क कर सकते हैं, जिससे कि ऑटोमेटिकली जो सर्विस है आपकी e district में जोड़ दी जाती है। और यहाँ बताया गया है ऑनलाइन पेमेंट ऑप्शन अवेलेबल है, जिससे कि अगर आपको यह जो सर्विसेज लेते हैं तो इसमें क्या होता है, कुछ चार्जेस लगते हैं जो गवर्नमेंट के अकॉर्डिंग आपका निर्धारित की गई है। और यह ध्यान रखिएगा, वो आप जब इस फॉर्म को ऑनलाइन करेंगे तभी आपको कंफर्म पता चलेगा। तो यहाँ पर बताया गया है कि आपको ऑनलाइन ही पैसा ऐड करना है। आपको किसी के हेड ओवर मतलब हाथों के द्वारा आपको किसी कोई अगर पैसा मांगता है तो उसे आप नहीं देंगे, आपको ऑनलाइन प्रोसेस के अकॉर्डिंग आपको मिलेगा। तो हम यहाँ पे देखिए जिस भी सर्विसेज का लाभ लेना चाहते हैं उसको आप इस यहाँ पे टर्म एंड कंडीशन को एक्सेप्ट कर सकते हैं। और उसके बाद यहाँ पर देखिए कैटेगरी में आप सहज मित्रा डाल दीजिए। फिर आप जो है एरिया ऑप्टेंट ऑपरेट आपको यहाँ चूज करना पड़ेगा। आप रूरल से चल बिलोंग करते हैं या अर्बन, अपने अकॉर्डिंग। अगर ग्रामीण से हैं तो रूरल सेलेक्ट करिएगा और अगर शहरी से है तो अर्बन सेलेक्ट करेंगे। फिर उसके बाद यहाँ पे अपने अकॉर्डिंग आप किस टाइप के आईडी लेना चाहते हैं, search engine, social media, word of mouth, other website, donor twenty से अपने अकॉर्डिंग यहाँ पर चूज कर सकते हैं। मैं सहज मित्रा का लूँगा और फिर यहाँ पर आपको जैसे ही सहज मित्रा पे आप क्लिक करते हैं उसके बाद यहाँ पे देखिए आपको रेफरल रजिस्ट्रेशन मित्रा आईडी मांगा जाएगा। अगर किसी के अकॉर्डिंग आप ये ले रहे हैं तो उसका सहज रेफरल मित्रा आईडी डाल सकते हैं, नहीं तो आप इसके कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे। जैसे ही आप कंटिन्यू पे दोस्तों क्लिक करते हैं उसके बाद आपका यहाँ पर आगे न्यू पेज ओपन हो जाता है। यहाँ पर देखिए mobile number, WhatsApp mobile number, email ID, alternate email ID. फिर उसके बाद यहाँ पे आपको पैन कार्ड अपलोड करना है और यहाँ पे पैन कार्ड नंबर मेंशन करना है। उसके बाद यहाँ पे आप मेस है मैसेज है अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे। आपको फर्स्ट नेम लिखना है, मिडिल नेम लिखना है, लास्ट नेम लिखना है। अगर आपका सिंगल नेम है तो फर्स्ट नेम में लिख देंगे। यहाँ पे आपको फादर नेम आपका यहाँ पे ऑप्शनल है, लिखना चाहते हैं लिख सकते हैं, नहीं तो कोई दिक्कत नहीं है। फिर उसके बाद आपको अपने अकॉर्डिंग जो भी आपकी डेट ऑफ बर्थ है यहाँ पे वो फिल कर देंगे कैलेंडर के अकॉर्डिंग। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे अपने अकॉर्डिंग आपको जेंडर सेलेक्ट करना है, मैरिटल स्टेटस आपको यहाँ चूज करना है, मैरिड है अनमैरिड है, अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे चूज कर लेंगे। फिर उसके बाद स्क्रॉल डाउन करेंगे, उसके बाद सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे। दोस्तों हम बता दें जानकारी के लिए, जो भी आप यहाँ पे मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी देंगे वैलिडेट वेरीफाई आपको करना पड़ेगा। जैसे यहाँ मोबाइल नंबर देंगे, फिर उसके बाद वेरीफाई मोबाइल पे क्लिक करेंगे तो आपके मोबाइल पर एक ओटीपी आएगा, ओटीपी यहाँ पर सबमिट करना पड़ेगा। उसी तरीके से ईमेल आईडी को भी वेरीफाई करना पड़ेगा कि पहले से ऐसा तो नहीं है कि जिससे जो मोबाइल नंबर अवेलेबल है उससे आपने फॉर्म पहले से भर रखा है। तो जैसे ही आप वेरीफाई कर लेंगे उसके बाद ही आपका यहाँ पे जो पैन कार्ड है अपलोड होगा और यहाँ पैन कार्ड नंबर यहाँ पे लिखना पड़ेगा, तभी सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक होगा। तो चलिए हम ये आप करके आपको दिखाते हैं। देखिए दोस्तों हमारा मोबाइल पर एक ओटीपी आ चुका है, ओटीपी फिल करके कंटिन्यू पे क्लिक कर रहे हैं। दोस्तों जैसे ही आप यहाँ पे डॉक्यूमेंट और पैन कार्ड नंबर लिखते हैं फिर उसके बाद सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे। जैसे सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे आपका डाटा ऑटोमेटिकली ये सेव हो जाएगा। फिर उसके बाद यहाँ पे एड्रेस में आपका ऑप्शन खुलेगा, एड्रेस आपको फिल करना है जहाँ पर आपकी शॉप है, आपका पूरा एड्रेस फिल करेंगे। फिर उसके बाद बैंकिंग डिटेल, आपकी जो अकाउंट नंबर है वो आप अपना अकाउंट नंबर लिख लेंगे और रेफरेंस नंबर आपके पास है, लिखना चाहते हैं लिख सकते हैं, नहीं तो छोड़ सकते हैं। फिर उसके बाद अपलोड डॉक्यूमेंट पे क्लिक करके आपको अपना आधार कार्ड और बैंक पासबुक अपलोड करना पड़ेगा। जैसे ये सारी जब ये अपलोड कर लेंगे ऑटोमेटिकली रिडायरेक्ट हो जाएंगे।
और आपका सक्सेसफुली आपका सबमिट हो जाएगा दोस्तों। जैसे ही सबमिट होगा उसके बाद आपको यहाँ पे एक रजिस्ट्रेशन नंबर शो करता है। उस रजिस्ट्रेशन नंबर को लेकर के आप स्टेटस चेक करना चाहते हैं तो यहाँ पर आने के बाद रजिस्ट्रेशन वाले पे नो your registration status पे क्लिक करके आप जो है स्टेटस भी चेक कर सकते हैं दोस्तों। तो जैसे ही आपका रजिस्ट्रेशन आपका शो हो जाता है आप स्टेटस चेक कर सकते हैं। अगर आपको फिर भी यहाँ से कोई सॉल्यूशन नहीं मिलता है तो यहाँ पे get touch and with us पे कंटेक्ट अस पे क्लिक करेंगे। जैसे इस पे क्लिक करेंगे आपको यहाँ पे सहज कॉल सेंटर नंबर मिल जाता है। यहाँ पर आप कॉल लगा करके यहाँ पर आप इनसे जो है अपना आईडी के लिए वहाँ से बातें कर सकते हैं। बातें करके आपका सॉल्यूशन ले सकते हैं कि आपने ऑनलाइन प्रोसेस किया था, अभी तक उसका जो है आईडी और पासवर्ड नहीं मिला है। जैसे ही आईडी पासवर्ड मिलेगा फिर e district के मेन पे मेन पेज पे आ जाएंगे। यहाँ पे अपने अकॉर्डिंग सीएससी या जो भी आप जिसके अकॉर्डिंग आपको मिला रहेगा आपको चूज करना है। फिर आपको अपना आईडी डालना है, पासवर्ड डालना है, कैप्चर, और फिर उसके बाद लॉगिन पे क्लिक कर देना है। फिर उसके बाद जैसे ही लॉगिन पे क्लिक करेंगे उसके बाद न्यू इंटरफेस हो जाता है, जहां से आप आय जात निवास आप ऑनलाइन कर सकती है दोस्तों। आप लोगों को मेरे द्वारा जो भी जानकारी है आपको हंड्रेड परसेंट समझ में आ गया होगा, न, हो, आ गया होगा। आप लोग इस तरीके से सहज की आईडी ले सकते हैं। ओके, thank you दोस्तों, बाय।